नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का यूपीएसआई 2021 परिणाम को लेकर के यहाँ पर बड़ी अपडेट्स है। और एक चीज़ बता दें साथियों आप सभी को कि डीबीपीएसटी के लिए आपको बहुत ज़्यादा समय नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? तो इसके पीछे का रीज़न अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको अपने आप चीज़ें समझ में आ पाएंगी। और आप सभी को पता है कि दस हज़ार प्लस पदों पर भर्ती प्रक्रिया भी शुरू होने जा रही है, जो कि तीन महीने के अंदर, तीन महीने के अंदर जो है इस भर्ती को कंप्लीट भी कर लेना है। और सीएम ने स्पष्ट निर्देश दिया है। तो बाकी भर्तियों का तो पता नहीं दोस्तों, लेकिन आपकी यूपीएसआई की भर्ती, चाहे अभी जो लिपिक वाली भर्ती हुई है या फिर जो कांस्टेबल की भर्ती होने जा रही है दस हज़ार प्लस पदों पर, ये सभी भर्तियां बहुत जल्द कंप्लीट होने जा रही हैं। तो आइए सबसे पहले यहाँ पर बता दें आप सभी को कि यूपीएसआई 2021 का परिणाम कब तक घोषित होने की संभावना है, कब तक आपका परिणाम आ रहा है। और dv pst तिथि भी आप यहाँ पर जान लीजिए, आज ही आप जान लीजिए dv pst। dv pst के बाद आपको मैक्सिमम बता रहा हूँ मैं साथियों 10 से 15 दिन, या हो सकता है उससे भी कम समय मिले। मेरे हिसाब से अब आपको रनिंग के लिए, फिजिकल के लिए एक महीने से भी कम का समय बचा है यूपीएसआई 2021 के अभ्यर्थियों के लिए। तीन महीने में दस हज़ार आठ सौ तिरसठ पदों पर भर्ती प्रक्रिया भी पूरी की जाएगी। पंद्रह अप्रैल के बाद शुरू होगी अभिलेखों की जांच। ये उन अभ्यर्थियों के लिए जिनका परिणाम घोषित हो चुका है, लिपिक वाले जो हैं। दरोगा के नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों पर परीक्षा का रिजल्ट जल्द, लिपिक आदि के पदों का परिणाम घोषित हो चुका है। पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने तीन महीने के अंदर पुलिस की विभिन्न इकाइयों में कुल दस हज़ार आठ सौ तिरसठ पदों पर भर्ती की प्रक्रिया पूरी कर लेने का दावा किया है। बोर्ड के अनुसार इन पदों का अंतिम चयन परिणाम आगामी तीन महीने के अंदर घोषित कर दिया जाएगा। इसका मतलब है परीक्षा बहुत जल्द होगी। परीक्षा के लिए जो है अधिकतम आपके पास डेढ़ से दो महीने का समय है, दो महीना आप मान के चलिए अधिकतम। बोर्ड के अनुसार उप निरीक्षक नागरिक पुलिस प्लेटून कमांडर पीएसी तथा अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस यानी यूपीएसआई 2021 की बात की जा रही है, पदों के सापेक्ष चयन के लिए आयोजित लिखित परीक्षा का परिणाम जल्द घोषित कर दिया जाएगा। तो बड़ी खुशखबरी दोस्तों यहाँ पर है आप सभी के लिए। और कभी भी ये परिणाम आपका घोषित हो सकता है, कभी भी किसी भी दिन ये परिणाम आपका घोषित हो सकता है। इसके बाद अभिलेखों की जांच होगी, शारीरिक दक्षता परीक्षा, dv pst और पीईटी की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, नागरिक पुलिस में जो उप निरीक्षक गोपनीय के दो सौ पंचानवे, उप निरीक्षक गोपनीय सतर्कता के बत्तीस, उप निरीक्षक लिपिक के 624, सहायक उप निरीक्षक लिपिक सतर्कता के 20 तथा सहायक उप निरीक्षक लेखा के तीन सौ अट्ठावन पदों समेत तेरह सौ उनतीस पदों के लिए आयोजित ऑनलाइन लिखित परीक्षा परिणाम शुक्रवार को घोषित कर दिया गया।
अब ध्यान से देखिएगा दोस्तों, 4 व 5 दिसंबर 2021 को इनकी परीक्षा जो है कराई गई थी। बहुत जल्द यहाँ पर रिजल्ट घोषित हुआ है। अभिलेखों की जांच एवं शारीरिक मानक परीक्षा परीक्षण की प्रक्रिया जोनल मुख्यालय के जिलों में 15 अप्रैल के बाद शुरू कर दी जाएगी। अब यहाँ पर देख लीजिए आप कि रिजल्ट आने के बाद लगभग 2 सप्ताह के बाद यहाँ पर dv pst स्टार्ट हो रही है। तो साथियों, इसी प्रकार से आप सभी UPSI का भी मान के चलिए कि जिस जिस दिन परिणाम घोषित होगा उसके 2 सप्ताह के बाद लगभग आपका भी dv pst शुरू हो जाएगा। जब 2 सप्ताह के बाद dv pst स्टार्ट हो जाएगा तो लगभग 2-3 दिन चलेगा dv pst, इससे ज़्यादा नहीं। तो उसके आप लगभग अधिकतम जो है 10 से 15 दिन आप और मान लीजिए, मतलब एक महीना या उससे भी कम, लगभग एक महीना आप मान के चलिए रनिंग के लिए। और रिजल्ट आपका कभी भी घोषित हो सकता है UPSI 2021 का। dv pst आपकी जो है रिजल्ट आने के बाद लगभग जो है 15 दिन के बाद आपकी भी dv pst स्टार्ट हो सकती है, क्योंकि जब यहाँ पर स्टार्ट हो सकती है तो फिर आपकी भी प्रक्रिया जल्द ही कंप्लीट करने की पूरी कोशिश होगी भर्ती बोर्ड की तरफ से। सरकार का स्पष्ट निर्देश है, मुख्यमंत्री जी का स्पष्ट निर्देश है। ये भी भर्तियाँ हैं, जो भी लंबित भर्तियाँ हैं, कार्यक्रम उसके हैं, उनको अतिशीघ्र पूरा कर लिया जाए। और जिस प्रकार से आप देखेंगे UPSI 2021 परिणाम को लेकर के आप लोग लंबे समय से इंतजार कर रहे थे, तो अब आपका जो इंतजार है समाप्त होने जा रहा है। रनिंग आप लोग करते रहिए भैया, रनिंग पूरा कीजिए, समय थोड़ा ज़्यादा लगे ठीक है, आराम से दौड़िए, लेकिन पूरा दौड़िए, रुक रुक करके नहीं, कंटिन्यूस दौड़िए। समय को आप चाहे तो फ्लेक्सिबल रखिए, आपकी इच्छा है, क्योंकि आने वाले समय में और भी गर्मी बढ़ेगी, तो रनिंग के लिए पता नहीं किस समय आपको दौड़ाया जाएगा, किस शिफ्ट में आप दौड़ेंगे। सुबह से ही शिफ्ट लगती है, 6 बजे से, 8 बजे से, 10 बजे से, तो अब उसमें किस शिफ्ट में आपकी रनिंग होगी ये तो कोई नहीं जानता है। और आमतौर पर देखा गया है कि 6 बजे जो दौड़ते हैं उनमें कम बच्चे बाहर होते हैं, 8 बजे वाले में ज़्यादा बाहर होते हैं, 10 बजे वाले में ज़्यादा बाहर होते हैं, क्योंकि हमें आदत होती है सुबह 4 बजे दौड़ने की। थोड़ा सा समय को फ्लेक्सिबल रखिए, 8 बजे दौड़िए, 9 बजे दौड़िए, 7 बजे दौड़िए, ठीक है, थोड़ा धूप हो जाए 7-8 बजे के आसपास दौड़िए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो गई महत्वपूर्ण सूचना UPSI 2021 को लेकर के। साथ ही साथ लिपिक भर्ती जो परीक्षा अभी जिसका परिणाम घोषित हुआ है उप निरीक्षक का, उसका, उसके, उसको, उसके dv pst को लेकर के, और साथ ही साथ नई कांस्टेबल भर्ती को लेकर के आगे की जो भी महत्वपूर्ण सूचना होगी इसी प्रकार से आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से जानकारी मिलती रहेगी। वीडियो को आप लोग प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।